Hi friends, welcome to the game which you enjoy the most, the game of alcohols. आज हम आपके लिए beer review बिल्कुल नहीं लाए हैं, आज हम आपके लिए लाए हैं beor review. Beor,
ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
जैसा कि ये कंपनी कहती है,
Today the player of the game is Beor 360। ये एक mild beer है, ये लास्ट ईयर ही लॉन्च हुई थी और ये आती है Brewking Beverages से।
Beverages से। Brewking Beverages के जो फाउंडर हैं वो हैं ऋषभ एंड अमित तिवारी। दोनों यंगस्टर्स हैं, यूथ आपको पता ही है आजकल it is actually getting into the beer world, specially craft beer world में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट शो कर रही है। और इस बियर की जो, अ, ब्रूरी है वो सेटअप हुई है Bhutan में। तो technically if you see it is owned by an Indian, लेकिन जो ब्रूरी है that is in Bhutan. तो in a way it is an international beer made by Indian as well. और वो Delhi में है।
इसका हेड ऑफिस जो है Delhi में है।
और जो चीज़ इसे स्पेशल बनाती है वो है इसमें जो वाटर यूज हुआ है that is Himalayan spring water, यानी हमारे हिमालयस का पानी यूज हुआ है।
जनरली जितनी भी मा-, लागर बियर होती हैं वो मास प्रोड्यूस्ड होती है और ये भी एक लागर बियर है मगर ये craft beer है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
और एक चीज़ और कहना चाहूँगा, इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं वो सारे नेचुरल है।
बिल्कुल। और, अ, जैसे कि अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हम बता दें, बडवाइजर एक फेमस लागर बियर है।
बडवाइजर भी है।
तो लागर जो है मास प्रोड्यूस्ड है, लेकिन जब craft beer की बात आती है तो ज़्यादा ध्यान से बनाई जाती है। इस, अ, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या इस कंपनी की अभी शुरुआत हुई है 2020 में, इसमें एक बस छोटी सी अभी एक कमी तो नहीं कह सकते, लेकिन देखना होगा कि इसका सक्सेस रेशियो कैसा चलता है, क्योंकि अभी अवेलेबल Delhi एनसीआर में ही है।
चलो अब चलते हैं बॉटल ओवरव्यू पे।
चलिए, अगर मैं इसका ये लेबल छुपा दूं तो इस बॉटल शेप की अगर मैं बात करूं और ये कलर की बात करूं, कुछ हद तक कलर में थोड़ा सा डिफरेंस है, लेबल के स्टाइल की बात करूं, मुझे ये हूबहू होगार्डन की याद दिलाती है, जिसका हम review कर चुके हैं और जिसको चाहे तो आप देख सकते हैं, उसका लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और आजकल वैसे भी पता नहीं क्यों ब्राउन बॉटल्स का जो क्रेज़ है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है। जैसे बीच में एक हवा सी चली थी ग्रीन बॉटल्स की, अब ब्राउन की चल रही है, जो कि एक अच्छी बात भी है, क्योंकि पर्सनली, अ, मुझे ब्राउन कलर की जो बॉटल्स हैं वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और this beer is actually brewed in Bhutan, जैसे हम आपको बता चुके हैं। ये एक craft lager beer है जिसका एबीवी है that is 4.9%। और अगर हम बात करें इसकी प्राइस की, तो इसका जो प्राइस है for this 330 M L pint it is 120 rupees. तो अब चलते हैं हम पोरिंग पर और देखते हैं क्या खास है इस बियर में जो कि इंटरनेशनल होकर भी इंडियन है। Let's play the game.
मैं इस प्रोडक्ट के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये एक लागर बियर के साथ क्राफ्ट भी है और एक एक्साइटमेंट और भी है कि इसमें Himalayan water यूज़ हुआ हुआ है।
बिल्कुल सही कहा, चिल्ड ये काफ़ी है, अच्छी खासी चिल्ड है।
Froth check भी देख लेते हैं कैसा बनता है। फ्रेग्रेंस अच्छी है, मतलब अभी मैं Nosing के लिए गया भी नहीं और मुझे दिख रही है। फ्रॉथ की अगर मैं बात करूँ तो it is pure white, और अगर मैं बात करूँ कार्बोनेशन लेवल्स की तो लोअर लेवल्स पे हैं। कलर इसका गोल्डन में येलो ह्यू आ रहा है इसके साथ। अब चलते हैं हम इसकी Nosing पर और देखते हैं क्या खास है इसमें। वाओ, फ्रूटीनेस फील हो रही है नोज पे, फ्लोरल भी है एंड, uh, स्वीट भी लग रही है। I don't know कैसे ये काफ़ी स्वीट लग रही है बियर। हॉप्स का अरोमा इतना नहीं है इस बियर में, तो I don't think so कि ये ज़्यादा बिटर होने वाली है। और, uh, एक अजीब सी, अ, ब्राउन ब्रेड की जो खुशबू होती है वो भी मेरे को मिल रही है इसमें। तो अब Tasting के लिए चलते हैं फादर साहब के पास।
कलर तो आपने बता ही दिया, अब मेरे को Tasting ही देखनी है।
कलर बता दिया तो आप बिल्कुल, अब आप टेस्ट लेके देखिए कि आपको ये कैसी लगती है। सेंस अच्छा है इसका, अभी भी आ रहा है।
बहुत सिट्रसी फील हो रही है, जैसे कि लेमन पील्स, और मॉल्ट्स का बहुत अच्छा टेस्ट आया है।
ओके ओके ओके, तो मॉल्टीनेस भी फील हो रही है।
हाँ, मॉल्टीनेस भी फील हो रही है।
मजा आया।
एक टेस्ट मेरे पैलेट पे इतना ज़बरदस्त मतलब फील हो रहा है मेरे को, वो अलग सा है जो कि मैंने कभी मतलब बियर्स में नहीं देखा।
हम्म, ओके,
वो मेरे को फील हो रहा है कॉफ़ी का,
अच्छा, कॉफ़ी का फ्लेवर आ रहा है, यूनिक है ये काफ़ी।
कॉफ़ी का फ्लेवर आ रहा है, काफ़ी यूनिक है,
इससे पहले कि हम रेटिंग या ओवरव्यू के बारे में बात करें तो उससे ज़्यादा ज़रूरी बात एक ये भी है आपको बतानी कि ये जो बियर है Beor, एक्चुअली beor360, ये जो है इसका एक और वेरिएंट आता है व्हीट का। वो ब्रा-, ये जैसे आप देख रहे होंगे light blue logo and blue font सब कुछ ऐसे है, उसका ब्राउनिश टच में होता है, that is wheat beer. अब वो कहाँ मिलती है, उसके बारे में क्या यूनिक है, ये तो जब हमें रिव्यू करने का चांस मिलेगा हम तभी बताएँगे।
तभी बता पाएँगे।
अब अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर वेरिएंट की, ये आपको कैसा लगा?
देखो, craft beer में इस टाइम अपने इंडियन मार्केट में बहुत वैरायटी मिल रही
हम्म,
बहुत ज्यादा।
है, इन, और ये इंडियन प्लेयर है तो अब वैरायटी मिलेगी तो इंटरेस्ट भी ज़्यादा होंगे, ठीक है।
बिल्कुल, वो भी इंडियन प्लेयर्स। हम्म, बिल्कुल।
तो इसीलिए अब मैं इस craft beer को, जैसा कि इसका टेस्ट है, ये ओवरऑल मेरे को बहुत अच्छी लगी है और इसको मैं दूँगा 8.5।
हम्म, ठीक है। 8.5 एक काफ़ी अच्छी रेटिंग है बियर के लिए, बहुत अच्छी रेटिंग है।
हाँ, बाकी ये नए ब्रांड होने के बावजूद भी टेस्ट वाइज बहुत अच्छा लगा मेरे को,
हम्म, बट अब इसकी सक्सेस इस पे डिपेंड करती है, यानी Himalayan water ने कुछ असर दिखाया है, लेकिन इसमें एक चीज़ और जो मैटर करती है वो है इसकी अवेलेबिलिटी और इसकी एक्सपेंशन, वो देखनी होगी।
कुछ असर दिखाया है।
इवन दो I know कि craft beer है तो अवेलेबिलिटी इतनी आसान नहीं होगी, स्केल अप करने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट वो एक सक्सेस का रीज़न या फेलियर का रीज़न बन सकता
एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, इनको अपनी मार्केटिंग इम्प्रूव करनी पड़ेगी।
है। हम्म।
अगर मार्केटिंग में ये अपनी सप्लाई प्रॉपर हर स्टेट में दें तो तो इनको बहुत ज़बरदस्त सक्सेस मिलेगी।
नहीं, ये मैं भी एग्री करता हूँ कि मार्केटिंग में थोड़ा सा हाथ चाहिए इन्हें, क्योंकि इवन मतलब while reviewing also Himalayan water एक यूएसपी निकला, एंड चाहते तो इसे ये as a beer from Bhutan भी मार्केट कर सकते थे।
बोल सकते थे, हाँ कर सकते थे।
तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट निकला। Thank you so much for watching our video. I know आप लोग बोलेंगे कि नेक्स्ट beer review आपको ये चाहिए, एक्स वाई जी चाहिए, बट यही था बियर का लॉट जो भी हमारे पास पड़ा है।
अब तो हम लॉकडाउन खुलने की वेट कर रहे हैं। जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा तो जो हमारे व्यूअर्स की पहली चॉइस होगी बियर्स की, हमें काफ़ी वैसे डिमांड आई भी है, हाँ उसकी काफ़ी डिमांड आ रही है, और जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा हमें अवेलेबल हो जाएगी तो हम उसका रिव्यू ज़रूर करेंगे जल्द से जल्द।
हम्म, बैक साइज की आई हुई है। हाँ, और लॉकडाउन के बाद बैक साइज के साथ साथ हंड्रेड पाइपर्स ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड, ये दो का प्रॉमिस है, ये हम ज़रूर पूरा करेंगे। And thank you so much for watching our video. Keep loving us, do subscribe to our channel, and remember, drinking is not just about the glass but the
class पीना भी एक, till then cheers.
कला है। Till then, cheers.